नमस्कार, वनइंडिया हिंदी में आपका स्वागत है। मैं हूं शिखा धूरिया। चक्रवात बुरेवी अब कमजोर होकर निम्न दबाव के क्षेत्र में तब्दील हो गया है। तूफान के आज Tamil Nadu के पंबन और Tutikorin के बीच दोपहर में टकराने की संभावना है। इस बीच दक्षिण भारत के कई एयरपोर्ट पर फ्लाइट्स को रोक दिया गया है। Tutikorin से जाने वाली और वहां आने वाली सभी उड़ानों को सस्पेंड कर दिया गया है। Kerala के Thiruvananthapuram एयरपोर्ट पर भी सुबह दस बजे से शाम छह बजे तक सभी उड़ानों को चक्रवात की वजह से सस्पेंड कर दिया गया है। एयरपोर्ट अधिकारियों ने बताया कि Airlines कंपनियों को फिर से सेवा रिशेड्यूल करने को कहा गया है ताकि यात्रियों को किसी तरह की कोई दिक्कत ना हो। हालांकि आपातकालीन परिस्थितियों के लिए हवाई अड्डे खुले रहेंगे। मौसम विभाग के मुताबिक आज सुबह साढ़े पांच बजे के करीब रामनाथपुरम तट के पास मन्नार की खाड़ी के ऊपर निम्न दबाव का केंद्र पाया गया। ये व्यवहारिक रूप से स्थिर था, जो रामनाथपुरम से लगभग चालीस किलोमीटर दक्षिण पश्चिम में है। पंबन से इसकी स्थिति सत्तर किलोमीटर पश्चिम दक्षिण पश्चिम में है। वहां पचपन से पैंसठ किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवा की गति दर्ज की गई। तट तक आते आते इसकी गति पचहत्तर किलोमीटर प्रति घंटे हो सकती है। चक्रवात को देखते हुए Tamil Nadu सरकार ने राज्य के छह जिलों कन्याकुमारी, तिरुनेलवेली, तेंकासी, रामनाथपुरम, विरुधनगर और Tutikorin में सार्वजनिक छुट्टी का ऐलान किया है। इन सभी जिलों में भारी बारिश का अलर्ट जारी है। वहीं Kerala में भी बुरेवी चक्रवात और भारी बारिश की आशंका को ध्यान में रखते हुए राज्य सरकार ने पांच जिलों Thiruvananthapuram, एर्नाकुलम, पठानमथिट्टा, अलाप्पुझा और इडुक्की में शुक्रवार को अवकाश की घोषणा की गई है। इस दौरान सभी परीक्षाएं स्थगित कर दी गई हैं। मौसम विज्ञान विभाग का कहना है कि चक्रवात बुरेवी आज Kerala Tamil Nadu तट से टकरा सकता है, इसलिए दक्षिण Tamil Nadu और दक्षिण Kerala के तटों के लिए रेड अलर्ट जारी किया गया है। मौसम विभाग ने Tamil Nadu और दक्षिण Kerala में भारी बारिश की भी आशंका जताई है। चक्रवाती तूफान के अलर्ट को देखते हुए दोनों ही राज्यों में प्रशासन ने मछुआरों को समुद्र तट पर नहीं जाने की सलाह दी है। इस खबर में फिलहाल इतना ही। तमाम अपडेट्स के लिए आप बने रहिए वनइंडिया हिंदी के साथ।